ग्रंथों के अनुसार पिशाच, महर्शिक, कश्यप और दक्षपुत्री, क्रोधवर्षा के पुत्र माने जाते हैं। पुराणों में पिशाचों को मांस भक्षी बताया गया है, जो रक्त का पान करते हैं। असुर भी निशाचर होते थे, किन्तु पिशाचों को पूर्ण रूप से निशाचर माना गया है। ये इच्छाधारी होते थे और किसी भी रूप को धारण कर सकते थे। पश्चिमी संस्कृती में वैंपायर का जो वर्णन किया जाता है, वो वास्तव में पिशाच का ही स्वरुप है। पिशाचों में जो सरवाधिक शक्तिशाली होते थे, उन्हें ही बेताल कहा जाता है। कई स्थानों पर इन्हें पिशाचों का स्वामी भी बताया गया है। शैव धर्म में इन्हें भगवान शंकर का गण और कई स्थानों पर उनका वाहन भी कहा गया है। कुछ स्थानों पर इन्हें मां शांता दुरगा का भाई भी माना गया है। ये काल भैरव के भक्त और सेवक के रूप में नियुक्त होते थे। गोवा के अमोना गाव में बेताल स्वामी का विश्व प्रसिद्ध मंदिर है।